ॐ वंदे गौ मातरम मित्रों, ब्रह्मलीन संतश्री डोंगरेजीमहाराज द्वारा रचित ग्रंथ श्रीमद्भागवतरहस्य का पठन कर रहे हैं। हम अष्टम स्कंद में प्रवेश कर चुके हैं। हमने अभी तक पढ़ा कि किस प्रकार जो राजा परीक्षित शापित हो जाते हैं उनकी मुक्ति के लिए सुखदेव जी उनको भागवत की कथा सुना रहे हैं। अब मित्रों, ये जो कथा है ये भक्तों के उद्धार के लिए है, क्योंकि सृष्टि की उत्पत्ति के बाद सृष्टि पर जीवन कैसे चलना चाहिए उसके लिए गृहस्थ आश्रम कैसे जिया जाए उस पर विशेष निर्देश दिए गए थे। और उसके बाद जो विभिन्न भक्त हुए हैं, क्योंकि भक्तों की जो कथा सुनाई जा रही है ना मित्रों, वो हम भक्ति क्यों करें, कैसे करें, कैसे ईश्वर के प्रति समर्पण करें, उसी को समझने के लिए सारी कथा कही गई है। तो उसी श्रेणी में हमने पिछले अंकों में जो पढ़ा था, हमने गजेंद्र मोक्ष पढ़ा, हमने अजामिल की कथा पढ़ी जो निकृष्ट से निकृष्ट व्यक्ति था, उसके बाद ध्रुव, प्रहलाद और अनेकों भक्तों के हमने आख्यान पढ़े हैं। और पिछले अंक में जो हमने पढ़ा था, समुद्र मंथन आरंभ होता है और समुद्र मंथन के दौरान पहले तो विष निकलता है जिसको शिवजी पान करते हैं, और उसके बाद लक्ष्मी जी प्रकट होती हैं और लक्ष्मी जी वर्ण करती हैं विष्णु भगवान का। तो आज की कथा हम आगे बढ़ाते हैं। उसके आगे चलिए कथा आरंभ करने से पहले मंगलाचरण करते हैं। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवाय। जय श्री कृष्ण मित्रों। और आप जिनकी उपासना करते हैं उनके नाम से कमेंट अवश्य करिए। आप लिखेंगे, हम पढ़ेंगे, हमारे और दर्शक भी पढ़ेंगे। उतने अधिक बार ईश्वर का नाम लिया जाएगा, उतना अधिक आपका, हमारा और समष्टि का कल्याण होगा। और यदि आप इस कथा को पूरा साथ में सुनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में पूरा हमने लिंक दिया है डोंगरे जी की भागवत के नाम से, आप पूरी प्लेलिस्ट साथ में सुन सकते हैं, आपको एक साथ में कथा मिल जाएगी। क्योंकि बीच बीच में अंक मिल रहे हैं, नहीं मिल रहे हैं तो इससे समस्या हो सकती है, पर वहाँ पूरे अंक साथ में मिल जाएंगे। तो आज की कथा है अमृत प्राकट्य, मोहिनी अवतार, देव दानव युद्ध और शिवजी का मोहिनी रूप के प्रति आकर्षण होना। आगे बढ़ते हम। समुद्र मंथन का काम आगे चला। दैत्यों ने विचार किया कि एक बार जो घोड़ा आया, घोड़ा प्राप्त हुआ, उसके बाद जो कुछ भी निकला वो सब देवताओं ने और अन्यों ने रख लिया, अब जो कुछ निकलेगा वह हम लेंगे। इस बार मदिरा निकली, दैत्यों ने को मदिरा मिल गई, पियो बस पियो, और देवता मदिरा पी के झूमने लग गए और वो वहीं से उनका पतन हो गया। इसलिए जो मदिरा पान करते हैं वो दैत्य होते हैं, क्योंकि उनमें दैत्य बुद्धि आ जाती है, वो सब कुछ भूल जाते हैं, उनको पाप का होश नहीं रहता, बस कुछ भी कर देते हैं। इसलिए मदिरा शराब नहीं पीना चाहिए। मदिरा और सोमरस दोनों भिन्न हैं, दोनों में भेद है। देवता सोमरस का पान करते थे और मदिरा, ये जिसे हम आज की भाषा में दारू या शराब जो कहते हैं, जो निकृष्ट पदार्थों से बनती है, वो मदिरा होती है। आगे बढ़ते हैं। मंथन आगे चला तो भगवान धनवंतरी कुंभ लेकर प्रकट हुए। दैत्यों ने घड़ा छीन लिया तो देवगण दुख के मारे भगवान की शरण में गए। तो भगवान ने कहा, अब शक्ति नहीं, युक्ति से काम लेना होगा। जिस दैत्य के हाथ में सबसे पहले अमृत कुंभ आया था वह कहने लगा कि वह पहले पिएगा। उसके बड़े भाई ने कहा कि मैं तुमसे बड़ा हूँ, मैं पहले पीऊँगा। और फिर सभी दैत्य इस प्रकार एक दूसरे से झगड़ने लगे। आपसी झगड़े के कारण उन्हें अमृत मिल नहीं पाया। अब ये देखो, अमृत मिल गया, तब शांति से बैठ के पी सकते थे, पर लेकिन जो कहते हैं ना कि जो दैत्य बुद्धि होती है उसमें पहले मैं, स्वार्थी बुद्धि में पहले मैं, पहले मैं आ जाता है, उसके कारण से वो नहीं पी पाए। जिनके घर में इन दैत्यों की भांति गृह क्लेश होने लगता है, उनके घर में किसी को भी ज्ञान अमृत और भक्ति अमृत नहीं मिल पाता। झगड़ते हुए दैत्यों के समूह में के बीच भगवान मोहिनी का रूप लेकर प्रकट हुए। मोहिनी का सौंदर्य देखकर दैत्य चकरा गए। आहा, क्या सौंदर्य है! मोहिनी मोह का ही रूप है। जो मोहिनी में आसक्त है उसे अमृत नहीं मिल सकता। संसार की प्रत्येक वस्तु में माया है। सौंदर्य तो मात्र कल्पना ही है। एक वस्तु तुम्हें सुंदर लगती है, वही वस्तु संभव है कि किसी और को सुंदर ना भी लगे। सौंदर्य आंखों में है, वस्तु में मनुष्य की ही सौंदर्य का आरोपण करता है। सुंदर तो मात्र श्री कृष्ण ही है। जगत में जो कुछ सुंदर दिखता है वह सब श्री कृष्ण की सुंदरता के कारण ही सुंदर रूप में उपस्थित होता है। अब जो प्राकृतिक वस्तु उसमें सुंदरता है तो ठीक है, पर हम जब किसी व्यक्ति में सुंदरता देखते हैं, आप उसके अंदर का स्वरूप देखिए, आपको पता चल जाएगा। और कई बार कहते हैं ना कि जब हमें कोई सुंदर लगता है तो उसके अवगुणों को भी हम गुण मान लेते हैं, और जब हमें कोई सुंदर नहीं लगता है तो उसको गुणों को भी हम उसके दोष मान लेते हैं। ऐसी स्थिति मनुष्य की और ऐसा मनुष्य आरोपण कई बार करता है। आगे बढ़ते हैं। जिसे मोहिनी का मोह लग जाता है उससे अमृत या भक्ति रूपी अमृत नहीं मिल पाता। जो संसार की मोहिनी में, सौंदर्य में, विषयों में, मोह में फंसता है उसे अमृत कदापि प्राप्त नहीं होता। किंतु जिसका मनमोहन श्री कृष्ण में लगता है उसे अमृत प्राप्त होता है। जब तक सांसारिक मोहिनी का मोह है भगवान नहीं मिलेंगे। सांसारिक पदार्थों में मन कैसे फंसा हुआ है, वैसे ही जब तक श्री कृष्ण के स्वरूप में न फंसे तब तक भक्ति फलवती नहीं होती है। और भक्ति की सिद्धि के बिना भगवान नहीं मिलते हैं। स्वरूप आसक्ति के बिना भक्ति सिद्ध नहीं होती है। सांसारिक विषयों का मोह छोड़ेंगे तो भक्ति हो सकेगी। इसे विवेक से छोड़ना है। ज्यों ज्यों प्रभु से प्रेम बढ़ता जाएगा त्यों त्यों विषयों की ओर से अरुचि होती जाएगी। समुद्र के ज्वार और भाटा परस्पर विरोधी हैं। इसी प्रकार प्रभु प्रेम बढ़ जाने पर विषय शक्ति घटती जाएगी। कि ये दोनों भी विरोधी हैं, विषय शक्ति और प्रभु से प्रेम दोनों साथ में संभव नहीं है। ये कहने का तात्पर्य, आंखों में काम को रखकर जगत को देखोगे तो मोह उत्पन्न होगा, और आंखों में ईश्वर को रखकर देखोगे तो मोह का विनाश होगा। सांसारिक स्वरूप में आसक्ति ही माया है, ईश्वर के स्वरूप में जो आसक्ति है वही भक्ति है। दैत्य कौन है? राहु पर चलती हुई राहु पर चलती हुई किसी भी स्त्री में, गलती हो गई पढ़ने में, दैत्य कौन है, तो दैत्य दृष्टि से कैसे होता है वहां बताया गया। राह पर चलती हुई किसी भी स्त्री में जिसका मन फंस जाता है वही दैत्य है। जो पर स्त्री का चिंतन करे वह राक्षस है। कामातुर दैत्यों ने मोहिनी को घेर लिया और पूछने लगे, देवी तुम कहाँ से आई हो, तुम्हारा गांव कौन सा है, तुम्हारा विवाह हो गया है या नहीं। मोहिनी की माया में दैत्य सुदबुद खो बैठे थे। भगवान विचार कर रहे थे कि इन दैत्यों को अमृत न देने में ही कल्याण है। यदि इन्हें अमृत मिलेगा तो वे अमरता प्राप्त करके अभिमानी होकर पाप ही अधिक करेंगे। मोहिनी ने हंसते हुए कहा, मैं तो आपके कल्याण के लिए आई हूँ। मेरा कोई एक घर नहीं है, मेरा कोई एक धाम नहीं है। जो भी पुरुष मुझसे प्रेम करता है मैं उसके घर की हो जाती हूँ। अब इतना कहने पर भी वो लोग नहीं समझ पाते हैं। मैं तुकाराम के घर भी जाती हूँ और मैं नरसिंह मेहता के घर भी जाती हूँ। वैष्णव के जितने भी घर हैं सभी ठाकुर जी के हैं, मैं उनके सबके घर जाती हूँ। दैत्य मूर्ख थे, अतः मोहिनी के वचनों का गूढ़ार्थ समझ न सके। जिस दैत्य के हाथ में अमृत कुंभ था वह ललचाई आंखों से मोहिनी की ओर देखता रहा था। उसने कहा, मैं यह कुंभ तुम्हें भेंट करता हूँ। उसने सोचा कि इससे प्रसन्न होकर मोहिनी उसके घर आ जाएगी। मोहिनी ने उससे पूछा, इस घड़े में क्या है? तो उसने कहा कि अमृत है। सौंदर्य किसी जड़ वस्तु में नहीं है, जिसे देखने में विकार जागे वह सौंदर्य नहीं है। दैत्य ने वह घड़ा मोहिनी के हाथों में दे दिया और बोला, देवी जी बांटोगी, देवी जी बांटेंगे और हम शांति से पिएंगे, हाथ जोड़कर बैठेंगे, झगड़ा नहीं करेंगे। मोहिनी देवी ने देव और दानवों को अलग अलग दो पंक्तियों में बिठाया और पहले दैत्यों के पास जाकर उनसे कहा, मैं आपका कल्याण चाहती हूँ, किंतु यह ऊपर वाला पानी जैसा अमृत है वह उसे देवों को पिला दूँ। उसके बाद नीचे वाला जो अमृत है अच्छा वाला, वह मैं आपको पिलाऊंगी, ठीक है ना? बेचारे मोह अंध दैत्य वे कहने लगे, अच्छा अच्छा ठीक है, हम नीचे वाला अच्छा वाला भाग पी लेंगे, आपके हाथों से मात्र एक बूंद भी मिल जाए तो भी बहुत है। वे मोह अंध होकर बुद्धि गंवा बैठे थे, अन्यथा एक ही घड़े में अमृत दो प्रकार का कैसे हो सकता है? और वो लगातार हिलता रहेगा तो ऊपर नीचे का भाग तो सब एक है, पर हाँ, मोह में अंधे व्यक्ति को कुछ दिखाई नहीं देता। और एक बात कही जाती है कि दिल आया गधी पे तो परी क्या चीज़ है। तो भाई ऐसी स्थिति कामंध लोगों की बनती है। दैत्यों ने कहा, देवी जी आपको जो योग्य लगे वही करें। मोहिनी देवी देवों को अमृत पिलाने लगी। कुछ देर बाद दैत्य घबराकर सोचने लगे कि इस बात में कोई छल दिखाई देता है। दैत्य राहु ने विचार किया और इसमें से कुछ छल कपट अवश्य है। इस नारी का विश्वास करके हमने बहुत बड़ी भूल की है। ऐसा विचार करता हुआ वह देवपक्ष में जाकर बैठ गया, जिससे अपना भाग गंवाना ना पड़े। राहु देवों की पंक्ति में सूर्य और चंद्र के बीच में जाकर बैठ गया।
मोहिनी देवी जान गई कि यह दैत्य है, किंतु पंक्ति भेद न करने के हेतु राहु को भी अमृत दिया। भोजन में विषमता कभी मत करो। जो पंक्ति भेद करता है उसे संग्रहणी नाम का रोग होता है। जब तक पूर्व जन्म का पुण्य बलवान है तब तक फल नहीं मिलता। यानी कि जब तक पूर्व जन्म के कर्म आपके प्रबल होंगे, दुष्कर्म, तो वो वैसा ही फल देंगे, पुण्य फल नहीं मिल पाते। और यदि पुण्य फल प्रबल है पिछले जन्मों के, तो इस जन्म में तुरंत पाप का फल नहीं मिलता, पर हाँ मिलता अवश्य, वो किसी और जन्म में मिलेगा। जैसे इस जन्म में ये तो उस जन्म में वो, तो ऐसी बात है। यह भी सोचो कि जब इंद्रादि देवों को अमृत मिल रहा था तब राहु वहां नहीं आया, किंतु जब सूर्य चंद्रमा को अमृत मिल रहा था तो वहां आ पहुंचा। मन का स्वामी इंद्र है, चंद्र मन का स्वरूप है, बुद्धि का स्वामी सूर्य है, सूर्य बुद्धि का स्वरूप है। हाथों से, जीभ से मनुष्य भक्ति करता है तब विषय रूपी राहु बाधा डालने वहां आता है, किंतु जब मनुष्य मन से, बुद्धि से ईश्वर का ध्यान करने लगता है तो विषय रूपी राहु वहां बाधा डालने के लिए आ धमकता है। इस मन बुद्धि को ईश्वर से के ध्यान में लगाया नहीं कि राहु आया ही समझो। मन और बुद्धि को जो भक्ति रूपी अमृत पिलाता है वह विषय रूपी राहु से देखा नहीं जाता, अतः विषय रूपी राहु विघ्न डालने आ जाता है। इस विषय राहु को ज्ञान चक्र से नष्ट कर दो। राहु ने अमृत पीना आरंभ ही किया था कि भगवान ने सुदर्शन चक्र चलाकर उसका सिर उड़ा दिया, अर्थात सुदर्शन चक्रधारी ज्ञान रूपी सुदर्शन चक्र से विषय राहु का नाश किया जाए। फिर से एक बार पढ़ेंगे, अर्थात सुदर्शन चक्र जो चलाया गया, सुदर्शन चक्र, उसके बारे में बताया गया। ज्ञान रूपी सुदर्शन चक्र से विषय राहु का नाश किया जाए, किंतु मात्र ज्ञान और बुद्धि से विषय राहु मरता नहीं। ज्ञान और बुद्धि का अधिक विश्वास मत करो, अकेले ज्ञान के से कुछ भी नहीं हो सकता, क्योंकि राहु वैसे तो अमर है, जब तक कोई सच्चे संत की कृपा नहीं मिलती विषय राहु नहीं मरता। मात्र ज्ञान से विषयों का नाश नहीं होता, ईश्वर के अनुग्रह से ही मन निर्विकार होता है और निर्विषयी बनता है। भगवान की कृपा के बिना मन निर्विषयी नहीं हो पाता। ज्ञान का आश्रय लेकर भी यदि दीन बनोगे तो परमात्मा की कृपा करके विषय राहु को मारेंगे। मात्र ज्ञान से ही निर्विषयता और निर्विकारता नहीं आती, ईश्वर की कृपा भी उसमें आवश्यक होती है।
रसवर्जम रसोप्यस्य परम दृष्ट्वा निवर्तन्ते। परमात्मा की कृपा और साक्षात्कार से ही विषयाशक्ति और विषया अनारागिता यानी कि विषय के प्रति राग ना होना, अनारागिता तो राग ना होना में मन से यानी कि मन से निवृत्त हो पाता है। दैत्य भगवान के विमुख थे, अतः उन्हें अमृत नहीं मिला। संसार की मोहिनी में फंस जाओगे तो भक्ति रूपी अमृत कभी नहीं मिलेगा। मोहिनी देवी ने सारा अमृत देवों को पिला दिया और घड़ा दैत्यों के सामने रख दिया। दैत्यों ने चिल्लाना आरंभ किया, कपट विष्णु, तुम साड़ी पहनकर आए, तुम्हें लाज न आई। देव और दानवों के बीच भयानक युद्ध हुआ, दैत्य पराजित हो गए। जो मोहिनी के पीछे पागल बनकर दौड़ता है वही दैत्य है। संसार की मोहिनी में फंसने वाला दैत्य, दैत्यों के श्रम और तप संसारिक सुख के हेतु होते हैं। रावण और हिरण्यकशिपु ने क्या कम तप किया था, किंतु उनका सारा तप भोग विलास हेतु था, भगवान के हेतु नहीं। मतलब इन्होंने जो तप किया था, हिरण्यकशिपु ने किया हो चाहे रावण ने किया हो, इन्होंने अपने भोग के लिए किया था। इसलिए कहा ना कि अपने सुख के लिए तप मत करो। वहीं प्रहलाद ने जो तप किया, नरसिंह मेहता ने जो तप किया, बाकी तुकाराम आदि जितने भी भक्तों ने तप किया, मीराबाई ने, ये सब परमार्थ को प्रसन्न करने के लिए, परमात्मा को प्रसन्न करने के लिए किया और उनको सब अर्पण कर दिया, इसलिए उनकी अलग गति हुई। नारद जी ने कैलाश पर जाकर शिवजी से पूछा, क्या आपने नारायण के मोहिनी रूप का दर्शन किया? तो शिवजी मोहिनी रूप का दर्शन करने के लिए सपरिवार वैकुंठ धाम पधारे। नारायण ने शिवजी का स्वागत करते हुए आगमन का कारण पूछा। शिवजी ने बताया कि वे तो आपके उनके दर्शनार्थ पधारे हैं। भगवान ने कहा कि मैं तो आपके समक्ष उपस्थित हूँ। शिवजी ने कहा, मैं आपके मोहिनी स्वरूप के दर्शन करना चाहता हूँ। प्रभु, आपने तो काम दहन किया है, फिर भी ऐसा मोह क्यों? शिवजी, मैंने आपके सभी जन्म देखे हैं, अतः इस मोहिनी अवतार को भी देखना है। शिवजी अनादि और अनंत हैं, अतः ऐसा कहते हैं। प्रभु ने लीला की रचना की। एक सुंदर उद्यान और उसमें पुष्पगुच्छ खेलती हुई सौंदर्य युवती। शिवजी ने यह देखा तो पार्वती की उपस्थिति भी भूल गए। भगवान की माया से शंकर मोहित हो गए, जिसके सिर पर ज्ञान गंगा है और उसका वाहन ज्ञान है, क्या उसे काम प्रभावित कर सकता है? किंतु शिवजी यह बताना चाहते हैं कि भगवान की माया को पार पाना कठिन ही नहीं, अत्यधिक दुष्कर कार्य है। गीता में कहा गया है, देवी हुशाम गुणमयी मम मया दुरस्त दुरत्या मामेव ये प्रपद्यन्ते माया मेताम तरन्ति ते। मेरी इस माया को पार पाना बड़ा ही कठिन है, किंतु जो मेरी शरण में आ जाता है वह अनायास ही इस माया को पार कर जाता है। शिवजी देह भान भूल गए, दर्शन करने वाला देह भान भूल जाता है। शिवजी विचार कर रहे हैं कि जब मात्र दर्शन से ही इतना आनंद मिलता है तो मिलन का तो कितना ही आनंद होगा। आनंद अद्वैत में ही है। शिवजी मिलनातुर होकर दौड़ पड़े। वे प्रेम से आलिंगन देने गए तो वहां चतुर्भुज नारायण प्रकट हो गए। हरि और हर का मिलन हुआ। हरि और हर वैसे तो एक ही हैं। शिवजी ने कैलाश वापस आकर ऋषियों को उपदेश दिया, मेरे श्री कृष्ण की माया सभी को नचाती है, पर मन का कोई भरोसा ना करो। यह माया कब पतन के पाताल में डाल देगी इसका कोई पता नहीं है। मैं जितेंद्रिय हूँ, ऐसा गर्व कभी ना करो। मन में सूक्ष्मता से छिपे हुए विषय अवसर पाते ही प्रकट हो जाते हैं। माया के पर्दे को हटाने के लिए मन को कृष्णमय बना डालो। बड़े बड़े ऋषि मुनि भी भटक गए थे और फिर आज तो कलयुग है। कलयुगी मनुष्य काम का कीड़ा है, उसे तो और अधिक सावधान रहने की आवश्यकता है। शिवजी मनुष्य को समझाते हैं कि हरि स्मरण और हरि कीर्तन ही मनुष्य को मोहिनी के मुंह से बचा सकते हैं। अभी देखिए, आज की कथा को हम यहीं विराम देते हैं। अगली कथा हम आरंभ अगले अंक में करेंगे। मित्रों, यहाँ जो कहा गया है, एक कथा मैं इसके पीछे आपको और सुनाऊंगी क्योंकि बड़ी छोटी सी है कि एक सन्यासी थे और उनका जो आश्रम था उसके सामने एक वैश्या का घर भी था। अब वो वैश्या वहाँ रहती थी तो वैश्या रोज उन साधु महात्मा से पूछती, कहो कैसी कट रही है। और साधु महात्मा का अपने ऊपर नियंत्रण तो था, लेकिन फिर भी उनको विश्वास नहीं था। जैसे यहाँ बताया गया, उनको विश्वास नहीं था। वो कहते हैं बाद में बताऊंगा। वो हमेशा एक उत्तर देते, बाद में बताऊंगा। अब ये बाद कब आएगा, वो नर्तकी सोचती है पता नहीं इनका बाद कब आएगा। तो जब वो मरने को आ जाते हैं, उनकी मृत्यु आ जाती है, उस समय कहते हैं कि उस वैश्या, उस नर्तकी को बुलाओ, मैं उससे बात करना चाहता हूँ। तो उसको बुलाया गया तो बोला, देख लो मैं नहीं भटका, यानी अब मैं ठीक हूँ, अब मैं जा रहा हूँ, अब ये कह सकता हूँ कि अच्छी चली अच्छी गई और कुछ नहीं बिगड़ा। क्योंकि मन कब भटक जाए, कहा ना उलझ मत दिल बहारों में, बहारों का भरोसा क्या, वो वाली बात आ जाती है। तो आज की कथा को यहीं विराम देते हैं। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवाय। जय श्री कृष्ण मित्रों, धन्यवाद, वंदे मातरम।